तमाम राजनीतिक संगठन भी अब लड़ाई लड़ने को तैयार हो गए हैं। Smajwadi party छात्र सभा के अध्यक्ष जीतेन्द्र कुशवाहा स्वयं चलकर अपनी टीम के साथ यहाँ पर पहुंचे हैं और पीड़ित परिवार जो है, दिवंगत बेटी है, उनके परिजनों से मिले हैं, उनसे बात करेंगे। जितेंद्र जी, जिस तरह से अब लगातार इस तरह से घटनाएं आ रही हैं स्कूल को लेकर, फीस को लेकर, मनमानी फीस को लेकर दबाव, इस तरह से दबाव होता है कि कथित तौर पर बेटी को जान देना पड़ता है, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मैं तो सीधा ये कहना चाहूँगा कि ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे पे सरकार बनाने आने थे। इन्होंने बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ करके सरकार बनाया। अभी कुछ दिन पहले Uttar Pradesh सरकार ने हाई कोर्ट में एक हलफनामा दायर किया है, जिसमें सिर्फ उन्होंने वो कहा है कि केवल और केवल ट्यूशन फीस ली जाएगी, इसके अलावा कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। लेकिन स्थिति ये है कि स्कूलों में ट्यूशन फीस के अलावा अन्य जो फीसें होती हैं वो ज़्यादा ली जा रही हैं, पूरी फीस ली जा रही है, किसी भी तरीके की कोरोना काल की कोई भी छूट नहीं दी जा रही है। सरकार को पूरी तरीके से इन शिक्षा विभाग के माफियाओं ने नतमस्तक दिखा दिया है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो विद्यालय है ये संघ का विद्यालय है। संघ जो होता है वो प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और राष्ट्रपति से बढ़ के संघ होता है। इनका अपना खुद का कानून होता है, ये ना तो किसी की बात मानते हैं ना किसी की बात सुनते हैं। मैं पीड़ित परिवार के साथ हूँ। Smajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में, समाजवादी छात्र सभा के प्रदेश अध्यक्ष जी के नेतृत्व में मैं यहाँ पर आया हूँ। मैं पीड़ित परिवार के साथ हूँ। जिला प्रशासन से मैं मांग करता हूँ कि स्कूल प्रशासन के खिलाफ कार्रवाई करके उनको जेल भेजने का काम करें व पीड़ित परिवार को उचित मुआवजा देकर इनकी रक्षा करें।
दो दिन हो चुके एफआईआर होने पे, उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई।
ये पूरी तरीके संघ का दबाव है। ना ही भारतीय जनता पार्टी का कोई विधायक, छह सीट, छह विधायक में पांच विधायक भारतीय जनता पार्टी के हैं, सांसद भी इस समय भारतीय जनता पार्टी के हैं, लेकिन ना ही कोई विधायक और ना ही कोई सांसद अभी तक पीड़ित परिवार के घर पे आया, ना ही उसने तीन दिन हो गए मुकदमा लिखे हुए, अभी तक कोई पुलिस के ऊपर कार्रवाई करने के लिए उसने किसी पीड़ित परिवार को सांत्वना प्रदान की।
देखिए, एक चीज बात और है, लगातार जिस तरह से हाई स्कूल इंटर की बात करें तो एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन फीस ली जाती है। हाई स्कूल में लगभग पाँच सौ रुपये और इंटर में छः सौ रुपये। एग्जाम तो हुए नहीं तो खाली जनपद सही करोड़ों रुपए कहाँ चला गया?
पूरे Uttar Pradesh में करीब करीब तीन से चार लाख इंटर के विद्यार्थी हैं और तीन से चार लाख हाई स्कूल के विद्यार्थी हैं। प्रति विद्यालय और प्रति छात्र छह सौ रुपये एक विद्या, एक स्कूल, एक बच्चे से लिया गया है परीक्षा शुल्क के नाम पे।
परीक्षा तो ही नहीं।
जब परीक्षा दो साल से लगातार नहीं हो रही है तो ये पैसा कहाँ जा रहा है? या तो ये पैसा स्कूल प्रशासन खाता है या फिर ये सरकार पैसा खा रही है। इसमें दोष सरकार का भी है, क्योंकि सरकार के ढिलबुल रवैये के कारण ही आजकल शिक्षा विभाग के माफिया हावी हो चुके हैं। ना तो वो कोरोना काल में किसी तरीके की छूट दे रहे हैं और सिर्फ लूटने का काम कर रहे हैं।
अब आखिरी सवाल है कि बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए अब आप क्या कदम उठाएंगे, और प्रशासन अगर नहीं कदम उठा रहा है, गिरफ्तारी नहीं हो रही है, फिर आप Smajwadi party की जो छात्र सभा है ये क्या करने वाली है?
मैं पीड़ित परिवार के साथ हूँ।
पीड़ित परिवार के साथ मैं जिला प्रशासन से अभी मैंने कल डीएम साहब को ज्ञापन दिया है। दो दिन के अंदर अगर कार्रवाई नहीं होती है तो समाजवादी छात्र सभा Unnao पूरे तरीके से विशाल धरना प्रदर्शन करेगी और पीड़ित परिवार को दिलाने का काम करेगी।
बिल्कुल, तो छात्र सभा संघ के अध्यक्ष हों या कोई और भी जो संगठन है, वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि जिस तरह से उस बच्ची के साथ गलत व्यवहार किया गया, प्रताड़ित किया गया और उस दुनिया में नहीं है, उनके माता-पिता को वो इंसाफ दिलाने, दिलाने के लिए जिला स्तर पर लड़ाई भी लड़ने को तैयार हैं। हालांकि इनकी लड़ाई कितनी कारगर साबित होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा। वीडियो जर्नलिस्ट लक्ष्य निगम के साथ Salmaan Shafeeq, न्यूज़ वाला Unnao.